प्रफेंस और में चानल देशिस सुवासी इसले दिखते हैं कल मार्केट काउंट हम कर सकता है का उसके बीचे का लाजिक क्या है बहुत सारे कंफीजन मार्केट के अंदर अभी चल रहा है मार्केट आवर्स बढ़ेगा नहीं बढ़ेगा तो मैं इन डीटेल्स में वीडियो आने वाले टाइम में बनाने वाला हूं अगर मार्केट आवर्स बढ़ता है तो क्या एफेक्ट रहेगा एफेक्ट से जाता है आप लोग इपस क्या उपर्चुनिटी रहेगी ट्रेड करन लेकिन थोड़ा सा सेलिंग प्रेसर कहीना कहीन दिख रहा है तो अभी हम लोग का प्लान आप आक्षन क्या होना चाहिए चलिए पहले हम लोग डेली चार्ट में देखते हैं विकली चार्ट में भी देखेंगे एक यहां पर मुझे डर है अगर आप लोग यहां पर देखोगे एक ट्रेंड लाइन आप लोग को मिल जाएगा समय राउंड इस तरीके का यहां से अगर हम लोग प्राइस एक्षन देखेंगे यह कुछ अच्छा प्राइस एक्षन नहीं है बायर्स के लिए अगर इसके नीचे 39,500 के नीचे अगर यह ट्रेड करना स्टार्ट कर देता है तो फिर हम लोग को बड़ा टागेट देखने मिल सकता है निर अबाउट 33,000 भी हम लोग एक्सपेट कर सकते हैं आने वाले टाइम में अगर इसके नीचे आता है यहां पे भी एक सपोर्ट है लिकिन यह चार्ट आप लोग पता होगा यह चार्ट पैटन है जनरेल हम लोग एक फ्लाट लाइन में देखते हैं कि नहां इस तरीके का कुछ एड़न सोल्डर बनाए यह पिक्चर पर्फेक्ट रहता है लेकिन जो ट्रेंड लाइन के साथ रहता है वह ज्यादा एक्टिव रहता है क्योंकि आप ट्रेंड में रहता है अगर यह तरीके से ब्रेक करता है तो अच्छा टागेट देखने के मिल सकता है यहां से लेकर अगर हम नीचे प्रोजेट करेंगे और थर्टी सिक्स या थर्टी फोर भी आता है तो बहुत ज्यादा अच्छा है लेकिन यहां पे अभी तक ब्रे लेकर कर रहा है अगर इसी लेवल से रिवर्स हो जाता है तो हम लोग बायएंग में बने रहेंगे लेकिन इसके नीचे अगल आना स्टार्ट करता है यह स्वेंग के नीचे तो सलिंग का प्रेसर आ सकता है इंसको इस पॉंट बताया थे कि नहीं जहां पर यह हुआ तो इसी फ्लो में इसको निकल जाना चाहिए क्योंकि यह बायर एरिया के आसपास है तो जभी यह वी करना है तो इस लेवल पर वेट कर जाता है 39,000 से लेकर 40,000 के बीच में अगर next week closing देता है इसी range के आसपास अगर कहीं close देता है तो फिर आने वाल टाइम में slow and steady ऊपर की तरफ जा सकता है लेकिन अगर ये पांसो हजार प्रिवेस ट्रेंड अभी दिख रहा है वो सेलिंग का दिख रहा है तो गोई दर ट्रेंड जब तक कि दिखता नहीं है कि ने बाइंग के लिए आ चुका है एक पॉज के अडल यहां पर बनाया है या फिर वेट करें उसके बात का वी हम लोग बाइंग के लिए प्लान लोग का प्लान हो जाना चाहिए तो इक लिए अनलेसिस के हिसाब से जो एरिया के अंदर ट्रेट कर रहा है और उनलेस एरिया है लेकिन त्रेंड दिख रहा है वो सेलिंग करेंगे अगर बुल्स स्ट्रॉंग है तो प्र यहां पर वेट कर जाता है तो हम लोग को समझ में करना है तो हमको समझ में आ जाएगा करेंट स्टेज पर जहां पे दिख रहा है थोड़ा सा सेलिंग अप्रेसर यहां पर भी दिख रहा है तो हम लोग पहले शलींग के लिए प्लान करता है निफ्ट्टी अगर देखें पहले प्लान करना चाहिए उसके बाद हम लोग लाश टेम इसी लेवल के आसपा से ब्रेक आउट हुआ था बहुत टाइम तक वेट किया उसके बाद यह कंटेशन नीचे जा रहा है यहां पर कर देखेंगे लाश टेम सेल आफ आया था उसके रिकावर हो गया था इस बार सेल चांसे सार वेली लेस के नियास अक्टीव और यह कंटिन्यू कर सकते हैं मेरे लिए थोड़ा सा मार्के प्राइस सेक्षन के इसाफ थोड़ा सा नेगेटिव दिख रहा है चलिए वह लोग डेली चार्ट के अंदर या फिप्टेन मिल्स चार्ट के अंदर देखते हैं कहां कर सकते हैं मार्केट ग्याप खुला एक पॉइंट हम लोगों डिसकसन किया था अगर ग्याप खुलता है तो इस लेवल के आसपाद अगर कोई बुलिस क्यांडल बनाता है तब हम लोग करेंगे लेकिन नीचे की तरफ आता रहा और क्लोजिंग भी तरह से नेगेटिव दि अगर यहां से यह फ्याट खुला या नीचे की तरफ बना रहा है तब हम लोग सेलिंग के लिए कंटिन्यू कर सकते हैं थाटेन ताजिन एट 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 फिप्टी या फिर सेवेन हंड़ेट इस लेवल के आसपास अगर मिलता है 50-100 रुप्रेस टॉप्रस वाना चाहिए व अगर आप रोग देखोगे प्रिविस सउइंग के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट कोड़ चुका है आप लोग देखोगे यहां पर क्लोज मेजमि मिलत अप्रिविस प्रिव्यस टैब जहां पे सभीन ता उसके नीचे ट्रेड हो रहा है 17600 की ऊपर हम लोग करेंगे खुले हम लोग continuous selling के लिए प्लान कर सकते हैं no doubt अगर डेली चार्ट देखेंगे निफ्टी continuously पांच या छे दिन से नीचे की तरह आ रहा है अगर आप यहां पर देखोगे sell up continuously यहां पर तीन चार्थ दिन से एक हम लोग को तो रिवर्सल कही ना कहीं देखने मिल सकता है लेकिन रिवर्सल कहां मिलने से अच्छा हो अगर बहुत बड़ा ग्याप डाउन खुल जाएक 17,300 या 200 या फिर 400 इस लेव 350 यह लेवल पर अगर ग्याप डाउन खुलता है हो सकता है कि ने कल फस्ट आप में थोड़ा सा 10-15 मिंट के लिए एक सेल उफ आये उसके बात फिर रिवर्सल आ जाये तब हम लोग बाई कर सकते हैं अगर कल ग्याप डाउन खुल गया तभी में थोड़ा सा बाइं करने के लिए इंट्रेस्टेट हूँ फ्लाट खुला या ग्याप खुला थोड़ा थोड़ा सा मुझे कहना कि सेलिंग का प्रेसर फिर से मिल सकता है एक या दो दिन अगर होल्ट करता है तभी हम लोग करेंगे तो अगर बहुत बड़ा गयाप डाउन बैंग निफ्टी के अंदर खुलता है अल्मोस्ट देट सो से दो सो पॉइंट बैंग निफ्टी अल्मोस्ट हंड़ेड पैस में जरूर हम लोग हैं लेकिन डेली के इसाफ से देखने से एक रिवर्सल आ सकता है उसके फिर कंटिनी हो सकता है अगर एक या दो दिन निफ्टी बैंग निफ्टी इसी रेंच के अंदर बने रहते हैं तब हम लोग बाइंग के लिए प्लान करेंगे अगर यह लेव के पास एक ग्याप यहां पर पेंडिंग है तो डेफिनेटली एक सेलिंग प्रेसर फिट से मिल सकता है उसके नीचे 1240 के आसपास भी जा सकता है 1278 या फिर 79 77 इसी लेवल के आसपास हम लोग सेल कर सकते हैं और 5-6 रुपय इस्टॉप लोस होना चाहिए 1-2 minimum हम लोग का टा करते जा रहा है और एक स्विंग है नीचे की तरफ अगर यह ब्रेक करता है तो 107 भी हम लोग को मिल सकता है इंट्रेडे के अंदर 109 109.50 के नीचे हम लोग को सेल कर सकता है एक से 2 रुपया स्टॉप लोस होना चाहिए 1-2 minimum हम लोग का टार्गेट रहेगा नेक्स टॉक है पावर गीड अगर हम लोग देखेंगे तो एक लेवल पर कंटिनसली वेट कर रहा है सेलिंग का प्रेसर नोट आउट यहां पर था लेकिन यहां पर कहीं न कहीं एक सपोर्ट फांड आउट कर रहा है अगर कल एक अच्छा फ्लाट खुलता है यहां फिर 216 के आसपास अगर यह मिलता है तब हम लोग कर सकते हैं दो से तिन रुपया स्टॉप लोग का यहां पर टार्गेट रहा है एक अच्छी लेवल पर अपने आपको वल्ट कर रहा है अपलो हस्पिटल अगर आप लोग देखोगे एक पोलेंट फ्लाग का पैटन बन सकता है एक मोमेंटम किया है और यहां से तिंक्या दिन सेल 50% के आसपास बनाया है तो यहां पर बुलिस मोमेंटम पॉसेबल हो सकता है फिर से यह 4500 के उपर निकल लेंगा कोसेश करेगा 4475 के उपर हम्रों इसको प्लान कर सकते बाई करने के लिए 10 रुपे का मिनिवाम स्टॉप लोग का टार्गेट रहेगा यहूप यह सारे पांट आप लोगो समझ में आ रहे होंगे बीडिये चाहले हमें लाइक से अपर्स अभी लिए तना है थैंक्यू